कि अज़े आपको बीम सेना के और भी पताजी कारी है सार आपका नाम तोरंसे हैं अहिरवार अहिरवार जी आपको मद्यपर्देस और जीए हैं तो बहुत पूरे भारत वर्स के अंदर इस तरीके का आक्रोस है लोगों के अंदर कोई घड़ना घड़ जाती है उसके बाद में वह भार निकल कर आते हैं अगर पहले से अगर जागरुप किया जाए अगर जागरुप हो जाए तो समाज पर इस तरीक अत्याचार नहीं होंगे है हमारा जो भीम सेल हैं मुझे क्या है चात्र फिंके राष्टे अठाई जन्वरी को मुझे बनाया गाया है हम जब से मद्धे-प्रदथ में पूरा लगातार जो भी एधुकेशन सिस्टं है। उसमें हम संस्ताओं में जाखर जाकर के चात्राओं को चात्र-चात्राओं को ignoring और पहले से अướंब कर लेकिन यह मनुवादी सरकार छात्र-चात्राओं को आशवाशन देती है कि हम आपको रोजगार देंगे पिछले उलेक्षन में जो उन्होंने बादे किए दो करोड़ नोकरी हम रोजगा सज्जित करेंगे प्रते एक बार्स लेकिन आज देख लीजिए दो करोड़ के दो लाग भी रोजगार सज्जित नहीं हुए और के रहे हैं पकोड़े बनाईए पकोड़े बनाकर आपका रोजगार खुछ चलाईए तो इस प्रकार के नरद मोधी जी ने जो कमेंड किया है हम मानिय नरद मोधी जी से कहना चाहते हैं आप एजूकेशन सिस्टम जो चला रहे हैं उसमें भी कच्छा एक से ले करके और आड़ भी तक काम कर रहे हैं जबकि इसके पहले जो उसमिर्स विवस्ता थी उसमें भी हमारे छात्र हमारी प्लान है जिस्तरी के और संग्ठन चले आरे से वह भी बच्चों पर काम करता आपने बहुत अच्छा पॉइंट उठाया है कि हम बच्चों पर काम करेंगे तो आप काम्याब हो सकते हैं देखो आरे से क्या है आरे से गुम्रा करने का काम कर रही है आज 1925 से लेकर के आ जो रिजर्बेशन के कारण जो अधिकारी करमचारी बने वो डाक्टर बाबा साब मेटकर की बजह से बने है ना कि आरे से की बजह से जो देन जो अधिकारी करमचारी बने हमारे स्टी सुडूल का सुडूल ट्राइप के लोग जो एजुकेटेट हुए है वो बाबा साब क कि देने भारती संभीधान की देने आरेसेस किसमें कोई देन नहीं है आरेसेस गुम्रा करने का काम कर रही है लोगों को तोड़ने का काम कर रही है उनको अपमानित करने का काम कर रही है तिने वाद कर दो कर दो कर दो